आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं the Hindu editorial for improving English grammar and vocabulary. तो बहुत अच्छे लेवल का ये आज का एडिटोरियल है, इसको एंड तक देखिएगा और इसमें काफ़ी सारे एडवांस्ड लेवल के vocabulary, ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स यूज हुए हैं। तो मैं आपको ये पूरी न्यूज़ पढ़ के दिखाऊंगा विद एग्जैक्ट हिंदी मीनिंग। और वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि अगर आप कमेंट करेंगे तो ही मैं आपके लिए और ज़्यादा एडिटोरियल्स लेकर आऊँगा, अदरवाइज एडिटोरियल्स नहीं आएंगे। तो कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर english सीखना चाहते हैं तो आप मेरा वन ईयर का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें 500 वीडियोस हैं step by step basic to advance level तक। तो इसके लिए आप become English champion app download कर सकते हैं, बाकी डिटेल आपके सामने है। तो चलिए शुरू करते हैं the hindu editorial. तो आज ये जो एडिटोरियल है ये है 16 दिसंबर 2023 का, मतलब आज 16 ही है। तो इसे रीड करते हैं। तो सबसे पहले हेडलाइन, डेट। डेट का मतलब होता है ऋण, मतलब कर्जा, एंड और वेलफेयर, कल्याण। तो यहाँ पे लिखा है ऋण और कल्याण। अब यहाँ पे लिखा है ऑन मतलब पर, किस पर? The new government, नई सरकार पर। कहाँ पर है? इन मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में। इलेक्शन प्रोमिसेस, प्रोमिसेस मतलब वादे, इलेक्शन मतलब चुनावी, तो चुनावी वादे। तो इन पर एंड और the exchequer. तो एक्सचेकर का मतलब होता है जिसको आप बोलते हैं आ, सरकारी खजाना या फिर राज्य कोष। ठीक है, सिंपल है, राज्य कोष, सरकारी खजाना। एक वर्ड आप ये याद कर लें, डेट is कर्जा, वेलफेयर is कल्याण। तो पूरा मतलब समझ में आ गया होगा कि ऋण और कल्याण, नई सरकार मध्य प्रदेश में है जो उस पर, और इलेक्शन प्रोमिसेस पर, और एक्सचेकर पर मतलब सरकारी खजाने पर। तो इसके नीचे एक और हेडलाइन लिखी हुई है, ये भी हेडलाइन है, एज क्योंकि या फिर चूंकि, it seeks, it मतलब सरकार के लिए यूज किया गया है, नई सरकार, एज it seeks, सीक का मतलब होता है फाइंड करना, खोजना, लुक आफ्टर करना, as look sorry look for करना, लुक फॉर होता है ढूंढना, लुक आफ्टर मतलब देखभाल करना। तो as it seeks to fulfil poll promises, तो ये हेडलाइन है इसीलिए इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखा है। तो इसका मतलब है क्योंकि सरकार को, इट को फुलफिल करना है, फुलफिल मतलब होता है पूरा करना, किसको? पूल प्रोमिसेस को। प्रोमिसेस मतलब वादे, नाउन है, और पूल यहाँ पर एडजेक्टिव का काम कर रहा है। इसका मतलब हुआ चुनावी यानी कि इलेक्शन प्रोमिसेस। तो क्योंकि सरकार को चुनावी वादों को पूरा करना है, तो भारतीय जनता पार्टी जो बीजेपी है, यहाँ पे देखिए द लगा हुआ है, जो भी पार्टीज होती हैं इनके साथ द लगाया जाता है। तो the Bharatiya Janata Party must keep, अब ये कीप जो है ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो ये पूरा वर्ड है कीप एन आई, मतलब नजर रखना, नजर गड़ाना। तो इनको नजर गड़ानी पड़ेगी। ये जो मस्ट आपको दिख रहा है ये आपको याद रखना है। एक तो हम शुड की जगह पे यूज करते हैं और एक यूज करते हैं विल हैव टू की जगह। विल हैव टू बोलता है पड़ेगा, मजबूरी। ऐसी कह रहे हैं अगर हम चाहें तो विल हैव टू की जगह पे मस्ट लगा सकते हैं। तो मतलब हुआ कि बीजेपी को नजर गड़ा कर रखनी पड़ेगी किस पर, ऑन द एक्सचेकर। एक्सचेकर अभी अभी आपको मैंने मीनिंग बताया, सरकारी खजाना या राज्य कोष। उम्मीद है सारा समझ में आया। तो आगे पढ़ते हैं मेन न्यूज। अब देखिएगा ध्यान से। With the swearing in of Mohan Yadav, Mohan Yadav के शपथ के साथ, स्वेयर इन, ये वर्ड आप याद करेंगे, स्वेयर इन इसका मतलब होता है शपथ ग्रहण करना, मंत्री शपथ ग्रहण करते हैं। तो with the swearing in of Mohan Yadav, of लगा हुआ है, उल्टा पढ़ते हैं, मोहन यादव के शपथ ग्रहण करने के साथ, एज के रूप में, किस रूप में शपथ ग्रहण करी, the chief minister of Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के रूप में मोहन यादव के शपथ ग्रहण के साथ, ये मतलब हुआ सारा। तो इसके साथ क्या आगे लिखा है, the Bharatiya Janata Party BJP has heralded a new era. Herald, herald का मतलब क्या होता है, हेरल्ड का मतलब होता है, इसके दो मतलब मैं आपको बताता हूँ। देखिए सामने यहाँ पे आपके लिखा हुआ है, एक तो है शुरुआत करना जो कि है वर्ब, तो यहाँ पे इसका जो सेंटेंस है इसका मतलब ये शुरुआत करना कि बीजेपी ने शुरुआत की है। और दूसरा इसका मतलब होता है एक नाउन के रूप में संदेशवाहक, मतलब मैसेंजर, अग्रदूत। ठीक है, ये आपको याद रखना है। हेरल्ड का मतलब अग्रदूत, संदेशवाहक अगर नाउन है, अगर वर्ब है तो इसका मतलब हो जाता है, दो मतलब निकलते हैं वैसे, एक होता है शुरुआत करना और एक होता है इनफॉर्म करना, सूचित करना। तो यहाँ पे इसका मतलब है शुरुआत करना, तो सूचित करना और शुरुआत करना दो मतलब निकलते हैं। तो इस मतलब इस शपथ के साथ जो बीजेपी है हैज हेरल्डेड, तो इन्होंने शुरुआत की है अ न्यू एरा, एक नए एरा की। एरा क्या होता है? एरा का मतलब होता है युग, तो इसका मतलब जमाना भी बोलते हैं और युग एक एग्जैक्ट वर्ड है इसके लिए। तो एक नए युग की शुरुआत की है, हेरल्ड किया है।
और आगे लिखा हुआ है कोमा लगा के अ शिफ्ट, ये एक शिफ्ट है। शिफ्ट का मतलब क्या होता है, जैसे आप बदलते हैं, एक घर में कोई पहले कोई और रह रहा था, अब वो शिफ्ट हो के वहां पे कोई और आ गया, तो ये एक शिफ्ट है। From Shivraj Singh Chauhan's reign, reign का मतलब होता है शासनकाल, लगाम जिसको आप बोलते हैं, मतलब जो बागडोर थी, जो शासन था वो इनके हाथ में था, शिवराज सिंह चौहान के हाथ में। तो यहाँ पे अपोस्ट्रोफ एस लगा हुआ है, फिर रेन लिखा हुआ है, रेन का मतलब शासनकाल, मतलब उनका रूल। तो ये एक शिफ्ट है, किस कहाँ से कहाँ तक शिफ्ट है, शिवराज सिंह चौहान के शासनकाल से, जो कि ऑफ नियरली ट्वेंटी ईयर्स, मतलब जो बीस साल का था, बीस साल इन्होंने राज करा, तो ये एक शिफ्ट है इसके अंदर। तो उम्मीद है ये सारा का सारा समझ में आया। तो ये तीन लाइनों में ये हुआ एक सेंटेंस। नेक्स्ट है इन मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में छत्तीसगढ़ एंड राजस्थान, और यहाँ पर भी द बीजेपी हैज चूजन, बीजेपी ने चुने हैं न्यू लीडरशिप्स, न्यू लीडरशिप्स को इन्होंने चुना है। तो सिंपल है, तो present perfect tense, chosen verb की थर्ड फॉर्म। और ध्यान रखिएगा कि ये कोमे आप देख सकते हैं कैसे कैसे यूज हुए हैं, क्योंकि जितना आप पढ़ते टाइम इन चीजों को ऑब्जर्व करेंगे कहाँ पे क्या लगता है, full stop, comma, semicolon, hyphen, ये सब अगर आप देखते जाएंगे तो आपको समझ में आएगा, रिटर्न english भी इंप्रूव होगी। आगे देखिए, दो, दो का मतलब हालांकि, दो एक कंजंक्शन है। हालांकि मिस्टर चौहान, मतलब शिवराज सिंह चौहान जो पहले जिनका था, तो हालांकि mister Chauhan continues, present indefinite tense, continue बता रहा है कि अभी भी जारी है, कोई चीज चल रही है। क्या चल रही है? टू कमांड, कमांड करना significant popularity in the state. पहले ये मतलब समझ ले, इन द स्टेट इज स्टेट में, राज्य में, मध्य प्रदेश में सिग्निफिकेंट पॉपुलैरिटी, पॉपुलैरिटी की मतलब, uh, इसका मतलब होता है लोकप्रियता, ये एक नाउन है लोकप्रियता, और सिग्निफिकेंट का मतलब होता है महत्वपूर्ण, सिग्निफिकेंट एक एडजेक्टिव है। तो मतलब हुआ हालांकि मिस्टर चौहान की जो महत्वपूर्ण लोकप्रियता है राज्य में वो अभी, अभी भी जारी है, मतलब अभी भी उनके पास ही है। फिर भी जो ये दो का लेसन होता है इसमें क्या होता है, हालांकि ऐसा है फिर भी ऐसा है, तो ये हम कोमा लगा देते हैं यहाँ पे। अगर आप ऑल दो लिखते तो येट लिखना पड़ता। तो हालांकि इनकी जो महत्वपूर्ण लोकप्रियता है राज्य में वो अभी भी जारी है, फिर भी अ रीअलाइनमेंट, अब ये वर्ड आप पहले याद कर सकते हैं।
अलाइनमेंट, इसका मतलब होता है पुनर्गठन करना, ठीक है, पुनर्गठन करना। जैसे अलाइनमेंट होता है, आप किसी चीज को अलाइन कर रहे हैं, गठन कर रहे हैं उसका, और पुनर्गठन मतलब दोबारा से उसका निर्माण करना, गठन करना। तो हालांकि ऐसा है, फिर भी और रीअलाइनमेंट मतलब पुनर्गठन, पुनर्एकीकरण ऑफ इंटरेस्ट ग्रुप्स, जो भी इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं, एंड लीडर्स, और जो लीडर्स हैं, तो इनका जो पुनर्गठन है इज नाउ लाइकली, वो अब संभव है। लाइकली का मतलब होता है संभव होना। तो उम्मीद है समझ में आया, पूरा मतलब हो गया कि हालांकि मिस्टर चौहान की जो महत्वपूर्ण लोकप्रियता है राज्य में वो अभी भी जारी है, फिर भी जो इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं और लीडर्स हैं तो उनकी रीअलाइनमेंट मतलब पुनर्गठन फिर भी संभव है, is now likely. Now next is the BJP's, BJP का ये अपोस्ट्रोफ एस लगा है, बीजेपी का मैसिव मेजोरिटी, तो बीजेपी की ये जो व्यापक, मैसिव मतलब होती है विशालकाय, बड़ी, बहुत ज्यादा, मेजोरिटी मतलब होती है बहुमत, जैसे कोई इलेक्शन में जीतता है तो ज्यादा वोटों से जीतता है तो बहुमत, मेजोरिटी से जीता, तो ऐसी मैसिव मेजोरिटी जो है बीजेपी की इज लार्जली, वो काफी हद तक, मतलब लार्जली काफी हद तक, ये एक एडवर्ब है, इज बीइंग क्रेडिटेड, उसका श्रेय दिया जा रहा है, तो इज बीइंग क्रेडिटेड ये हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है पैसिव वॉइस का, तो बीजेपी मैसिव मेजोरिटी ऑब्जेक्ट हो गया, बीइंग लगा है क्रेडिटेड वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो बीजेपी की ये जो विशाल बहुमत है या जो बहुत बड़ा बहुमत है वो उसका श्रेय लार्जली दिया जा रहा है टू मिस्टर चौहान को, मिस्टर चौहान को हु, जिन्होंने, who is a relative pronoun, तो जिन्होंने अंडरटुक 165 रैलीज, जिन्होंने 165 रैलियां करी, तो रैली करना इज अंडरटेक रैली, तो जिन्होंने इतनी रैलियां करी अहेड ऑफ द पूल्स, चुनावों से पहले, पूल्स मतलब चुनाव, अहेड ऑफ मतलब उनसे पहले। उम्मीद है सारा समझ में आया, आगे देखते हैं। बट लेकिन दैट स्ट्रेंथ, लेकिन ये जो ताकत है, मतलब ये जो मेजोरिटी वाली जो ताकत है, कुड फोर्स, ये फोर्स कर सकती है, फोर्स मतलब हो जाता है मजबूर करना, कुड यहाँ पे यूज हो रहा है, कुड संभावना बताता है फ्यूचर की, जो हमने कुड के लेसन में चार केसेस किए थे, तो कुड फोर्स ये मजबूर कर सकता है, संभावना है किसको, द न्यू चीफ मिनिस्टर को, To chart his own course, कि वो अपना जो रास्ता है, अपनी योजनाएं जो है उसको खुद तय करे। तो ये जो स्ट्रेंथ है ये मजबूर कर सकती है चीफ मिनिस्टर को नए कि वो अपना जो कोर्स है, कोर्स मतलब जो भी उनका एक्शन ऑफ प्लान होगा, तो उसको खुद चार्ट करे, मतलब उसको खुद बनाए, खुद अपना रास्ता तय करे। और यहाँ पे लिखा हुआ है पैराडॉक्सिकली। पैराडॉक्सिकली का मतलब होता है विरोधाभास रूप से। ये वर्ड आप याद कर सकते हैं, विरोधाभासी रूप से, एक एडवर्ब है। जैसे हम बोलते हैं पैराडॉक्स है ये। एक मान लो बंदा बोलता है कि आ, हमें सबके प्रति दया रखनी चाहिए, ठीक है, और वो दूसरी तरफ जानवरों को मार के खाता है, तो ये तो पैराडॉक्स हुआ, विरोधाभास हुआ। वो बोल ये रहा है कि सबके प्रति प्रेम रखना चाहिए, लेकिन वो जानवरों को मार रहा है तो उनके प्रति तो नहीं है, तो ये तो हो गया विरोधाभास। जैसे कई लोग बोलते हैं झूठ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन वो झूठ बोलते हैं, तो ये तो विरोधाभास हो गया। तो उसी तरह से कह रहे हैं कि ये जो स्ट्रेंथ है, ये जो ताकत है जो इन्होंने अर्जित करी मिस्टर चौहान की इतने रैलियों की वजह से, तो इनका क्रेडिट तो इनको जाता है चौहान को, लेकिन जो चीफ मिनिस्टर है वो कोई और बन रहा है, तो इसलिए बोल रहे हैं पैराडॉक्सिकली, विरोधाभास रूप से। तो ये जो ताकत है विरोधाभास भासी रूप से, तो ये मजबूर कर सकती है न्यू चीफ मिनिस्टर को अपना खुद का रास्ता तय करने के लिए। आगे है विद मिस्टर यादव, जो मिस्टर यादव हैं न्यू चीफ मिनिस्टर, तो ये जो हैं विद मिस्टर यादव, इनके साथ जो कि एन ओबीसी लीडर है। अब देखिए कोमा लगा हुआ है, ये इनके बारे में बता रहे हैं। यहाँ पे हु रिलेटिव प्रोनाउन भी लगा सकते हैं, who is an OBC leader and और हिज डिप्टीज। डिप्टीज का मतलब होता है प्रतिनिधि, मतलब हो जाता है इसका रिप्रेजेंटेटिव्स। तो मिस्टर यादव जो ओबीसी के लीडर हैं एंड हिज डिप्टीज, और उसके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, प्रतिनिधि हैं, कौन? अब ये देखिए लिखा हुआ है जगदीश देव देवड़ा, जो कि एन एससी लीडर है, एंड और राजेंद्र शुक्ला है, और ये कौन है? अ ब्राह्मण लीडर। तो ये इनके कौन है? डिप्टीज है, रिप्रेजेंटेटिव्स है। तो इनके साथ, तो इन आ, मतलब मिस्टर यादव के साथ और इन दोनों डिप्टीज के साथ जो बीजेपी है, द बीजेपी एम्स, बीजेपी का लक्ष्य है टू कंसोलिडेट, कि वो कंसोलिडेट करे, मतलब हो जाता है इसका स्ट्रेंथन करे, मतलब मजबूत करे। तो कंसोलिडेट अच्छा वर्ड है, मजबूत करना। तो बीजेपी एम्स, बीजेपी का लक्ष्य है कंसोलिडेट करना, मजबूत करना it's rainbow caste collision. Collision का मतलब हो जाता है जिसको आप बोलते हैं गठबंधन, कास्ट मतलब जाति, रेनबो मतलब इंद्रधनुष। तो इसकी जो इंद्रधनुष जाति गठबंधन है तो उसको मजबूत करना ये बीजेपी का एम है इन द स्टेट, राज्य में।
आगे लिखा है with the pointed exclusion of Muslims, जो मुस्लिम्स हैं उनके एक्सक्लूजन के साथ। एक्सक्लूजन का मतलब होता है बहिष्कार और पॉइंटेड का मतलब होता है सुस्पष्ट, मतलब एकदम क्लियर, जिसको बोलते हैं क्रिस्टल क्लियर, तो वो पूरा बाइकआउट करेंगे। एक्सक्लूजन इज बाइकआउट करना, बहिष्कार करना, निकाल देना, मतलब उनको नजरअंदाज करना, इग्नोर करना। नेक्स्ट इज मीन वाइल, मतलब इस बीच या इतनी देर में, मतलब इन द मीन टाइम, तो इस बीच आगे लिखा है कंटिन्यूइंग इट्स ट्राइबल आउटरीच, अपनी जो ट्राइबल आउटरीच है, आउटरीच मतलब होता है, अ, पहुंचना, रीच आउट करना, और बड़े पैमाने पे, एक लार्ज स्केल पर। और किसको रीच आउट करना, ट्राइबल। ट्राइबल क्या होता है, जनजातीय या फिर जो आदिवासी लोग होते हैं। तो इत-, इस बीच कंटिन्यूइंग मतलब जारी रखते हुए अपनी जो ये जनजातीय आउटरीच है, पहुंच है, इसको जारी रखते हुए द न्यू गवर्नमेंट, नई सरकार, इन मतलब में, तो नई सरकार in one of its first decisions, ये आपको समझना है, फर्स्ट डिसीजन ही है, फर्स्ट डिसीजंस मतलब इनके पहले कुछ फैसले होंगे कि पहले जो हम फैसले लेंगे उनमें दस काम है, तो कह रहे हैं उनमें से एक, one of its first decisions, पहले डिसीजंस में से एक में, इन, तो नई सरकार अपने पहले डिसीजंस में से एक में, तो इन्होंने इंक्रीज्ड, बढ़ा दिया द तेंदुपत्ता कलेक्शन रेट। तो ये जो तेंदुपत्ता कलेक्शन रेट सरकार इनसे कलेक्ट करती होगी, तो वो रेट इन्होंने इंक्रीज कर दिया फ्रॉम थ्री हज-, तीन हजार से चार हजार पर बैग। उम्मीद है यहाँ तक समझ में आया। तो पूरा बता दूं, मीनवाइल इस बीच अपनी जो ट्राइबल आउटरीच है इसको जारी रखते हुए नई सरकार ने अपने फर्स्ट डिसीजंस में से एक में इंक्रीज कर दिया है तेंदू पत्ते की कलेक्शन रेट को तीन हजार से चार हजार पर बैग। अ प्रॉमिस, जो कि एक प्रॉमिस थी, इट हैड मेड, जो इसने की थी, इट मतलब सरकार ने, इन इट्स मैनिफेस्टो, अपने मैनिफेस्टो में। मैनिफेस्टो का मतलब होता है घोषणा पत्र। जब इलेक्शन से पहले, अ, वो जो घोषणा पत्र दिखाते हैं कि हम ये ये काम करेंगे, उसको बोलते हैं मैनिफेस्टो, घोषणा पत्र। तो उम्मीद है ये सारा समझ में आया आपको। तो पहले वो तीन हजार में लेते थे उन आदिवासी लोगों से वो, अ, तेंदू पत्ता, अब उसका रेट बढ़ाकर इन्होंने चार हजार पर बैग कर दिया, अब वो चार हजार में उनसे खरीदेंगे। आगे है द पार्टी ऑल्सो एक्सपेक्ट्स, एक्सपेक्ट मतलब उम्मीद, उम्मीद, अ, करना। तो पार्टी को ये भी उम्मीद है कि रेडिएट, कि ये रेडिएट करेगी मतलब बिखेरेगी। कौन बिखेरेगी? The effects of that consolidation. तो इसको मैं आपको एक बार मीनिंग बता दूं पहले, फिर आपको पूरा समझ में आएगा। कंसोलिडेशन मतलब होता है एकीकरण या एकत्रीकरण। तो आगे देखिए, द पार्टी ऑल्सो एक्सपेक्ट्स, पार्टी को मतलब ये भी उनको एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो कि रेडिएट होगा, बिखे, अ, मतलब बिखे, बिखरेगा, रेडिएट करेगा कौन? The effects of that consolidation. ये जो एकीकरण है, ये इसके इफेक्ट भी देखने को मिलेंगे। इसका मतलब ये है to neighbouring Hindi belt states, जो हिंदी पट्टी मतलब हिंदी भाषी जो स्टेट्स हैं, और नेबरिंग मतलब पड़ोसी, तो पड़ोसी हिंदी पट्टी राज्य या हिंदी भाषी राज्य जो हैं तो उन पर भी ये एकीकरण के इफेक्ट, तो दैट कंसोलिडेशन मतलब वो एकीकरण इफेक्ट, तो ऑफ लगा हुआ है, तो उस एकीकरण के इफेक्ट इन पड़ोसी देशों में भी देखने को मिलेंगे, ये पार्टी एक्सपेक्ट करती है। तो नेक्स्ट है इन मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में ओबीसीज, क्या है जो ओबीसी हैं, अलोन अकेले फॉर्म बनाते हैं more than 50% of the population. तो ओबीसीज की जनसंख्या अकेले में कितनी है, मतलब पचास हजार, फिफ्टी परसेंट तो अकेले ओबीसीज हैं। वाइल जबकि एससीज, जो एससीज हैं अकाउंट फॉर, वो जिसको बोलते हैं हिस्सेदार होना, अकाउंट फॉर मतलब हिस्सेदार होना, तो जो एससीज हैं वो हिस्सेदार हैं अबाउट 17%, मतलब सतारह परसेंट के हिस्सेदार एससी हैं। तो 100 में से 50 हो गए ओबीसीज अकेले और एससी हैं लगभग सतारह परसेंट। नेक्स्ट है ब्राह्मण्स, जो ब्राह्मण है आर कंसीडर्ड, इनको माना जाता है, कंसीडर मतलब होता है मानना, तो ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट हो गया पैसिव वॉइस, कंसीडर्ड यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म, ब्राह्मण्स हो गए ऑब्जेक्ट, तो ब्राह्मण्स आर कंसीडर्ड, ब्राह्मणों को माना जाता है, कंसीडर किया जाता है एन इन्फ्लुएंशियल कम्युनिटी, कम्युनिटी मतलब समुदाय, इन्फ्लुएंशियल मतलब जिसको बोलते हैं प्रभावशाली, जो किसी को इन्फ्लुएंस करते हैं, तो ब्राह्मण्स को माना जाता है इन्फ्लुएंशियल मतलब प्रभावशाली समुदाय इन द स्टेट्स, राज्य के विंध्या रीजन में। आगे इसके बारे में ये बता रहे हैं a long time BJP stronghold, इसका मतलब आप समझ लें अ लॉन्ग टाइम स्ट्रॉन्ग होल्ड, इसका मतलब होता है जो जिसका मतलब जिसको गढ़ बोलते हैं। मान लो एक गांव के अंदर फौजी फौजी हैं तो वो फौजियों का गढ़ हो गया। एक गांव में या सिटी में सिर्फ नेता है तो वो नेताओं का गढ़ हो गया। ऐसी a long time BJP stronghold मतलब लंबे समय से ये बीजेपी का गढ़ रहा है। तो पूरा उम्मीद है समझ में आया। तो मतलब हो गया ब्राह्मण को माना जाता है प्रभावशाली समुदाय स्टेट के विंध्या रीजन में, जो कि बीजेपी का गढ़ रहा है। तो आगे है द यादव्स, जो यादव्स हैं have been relatively less less enthusiastic, वो कम उत्साही हैं रिलेटिवली तुलनात्मक रूप से, रिलेटिवली यानी कि दूसरी जाति वाले जो हैं या जो यादव्स हैं, तो इसीलिए यूज किया रिलेटिवली तुलनात्मक रूप से। एंथुजियास्टिक मतलब उत्साही, लेस मतलब कम, तुलनात्मक रूप से कम उत्साही हैं। तो यादव्स आ, कम उत्साही रहे हैं देन अदर्स, दूसरों की तुलना में, ठीक है, दूसरों से कम रहे हैं। किस चीज से रहे हैं? टू टू द बीजेपीज, जो बीजेपी का ये ओवरचर्स है। अब ओवरचर क्या होता है, ये वर्ड आपको आ, सीखना चाहिए। इसका मतलब होता है, पहले हिंदी में बता दूं, मैत्री मतलब जिसको आप दोस्ती बोलते हैं, मैत्री या व्यापारिक संबंध मतलब बिजनेस वाले जो रिलेशन होते हैं आदि बढ़ाने के लिए पहल या संकेत कदम। english में है an act of being friendly, friendly होना टुवर्ड्स समबडी, किसी के प्रति, स्पेशली खास तौर पर because you want to be friends, क्योंकि आप उसके दोस्त बनना चाहते हैं, to start a business relationships. तो इसी को बोलते हैं ओवरचर। तो, तो जो, जो ये बीजेपी का ओवरचर्स है, जो भी व्यापारिक संबंध जितने भी जो भी वो करना चाहते हैं, तो उस चीज को लेकर यादव्स रिलेटिवली लेस एंथुजियास्टिक है देन अदर्स। और ये जो बीजेपी के ओवरचर्स हैं किसके प्रति? टुवर्ड्स ओबीसीज। तो ओबीसीज के साथ ज़्यादा बिजनेस रिलेशन वो रखना चाहते हैं, इसीलिए वो कम एंथुजियास्टिक है, उत्साही है। नेक्स्ट है हेंस, इसीलिए मिस्टर यादव्स अपॉइंटमेंट, इसीलिए मिस्टर यादव का जो अपॉइंटमेंट है, नियुक्ति, अपॉइंटमेंट यहाँ पे नाउन है, इसीलिए मिस्टर यादव की नियुक्ति इज अ न्यू लीप, वो एक नई उछाल है। लीप मतलब छलांग या उछाल, जैसे लीप ईयर होता है, साल में उनतीस फरवरी वाला एक दिन आता है चार साल में, उसको लीप ईयर बोलते हैं। तो यादव का जो ये अपॉइंटमेंट है, नियुक्ति है, वो एक छलांग है, नई छलांग इन द बीजेपीज, बीजेपी का जो ये सोशल इंजीनियरिंग है इसमें, मतलब सोशल इंजीनियरिंग हो गया, लोगों के साथ ज़्यादा तालमेल, ज़्यादा उनका ध्यान अपनी तरफ खींचना, उनके साथ अच्छे रिलेशन, मतलब जितना भी कुछ आ गया सोशल रिलेटेड। उम्मीद है यहाँ तक समझ में आया। अब next paragraph, the new government, नई सरकार, will have its hands full, इनके हाथ भरे ही रहेंगे। इट्स हैंड, सरकार है, इट लगेगा, तो इट्स हैंड्स फुल, इसके हाथ भरे ही रहेंगे। हैव का मतलब पोजेशन शो करता है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, सरकार सब्जेक्ट, तो नई सरकार के हाथ फुल रहेंगे। फ्रॉम द वर्ड गो, अब इसका मतलब क्या है, बहुत लोगों को शायद नहीं पता, ये एक मुहावरा है, इडियमेटिक एक्सप्रेशन है। फ्रॉम द वर्ड गो, इसका मतलब होता है बिगिनिंग से, शुरुआत से। तो newspaper में आपको मिलता है ये फ्रॉम द वर्ड गो, शुरुआत से, आरंभ से या स्टार्टिंग से। तो सरकार के हाथ फुल रहेंगे शुरुआत से। आगे है one of the most prominent and effective campaign promises.
अब देखिए प्रोमिसेस मतलब वादे, तो वन ऑफ द प्रोमिसेस मतलब जो वादे हैं उनमें से एक, और कौन से वादे? जो मोस्ट प्रोमिनेंट है, मोस्ट मतलब हो जाते हैं सबसे, प्रोमिनेंट इज प्रमुख, ठीक है, सबसे प्रमुख, एंड इफेक्टिव मतलब प्रभावशाली कैंपेन प्रोमिसेस। कैंपेन क्या होता है? अभियान। तो पूरा मतलब हुआ कि जो सबसे प्रमुख और प्रभावशाली अभियान वादे हैं उनमें से एक, ऑफ द बीजेपी, बीजेपी के जो हैं, तो उनमें से एक वॉज, वो था टू एनहांस, कि बढ़ावा करना है, उसको बढ़ाना है, किसको? द लाडली बहना स्कीम को। यहाँ पे देखिए कौन सा रूल यूज हुआ हमारा, वॉज टू वर्ब टू का यूज। ये जो वन से लेकर बीजेपी तक है ये सारा हमारा सब्जेक्ट है, फिर वॉज टू यूज हुआ, फिर हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये हमारा वॉज टू वर्ब टू का लेसन। तो कह रहे हैं कि अ, सबसे प्रमुख और प्रभावशाली जो कैंपेन प्रोमिसेस हैं उनमें से एक, जो बीजेपी है उनमें से एक, वो ये है, अ, वो था एनहांस करना लाडली बहना स्कीम को। आगे अबाउट लगभग 1.31 करोड़ विमेन, लगभग इतनी जो औरतें हैं फ्रॉम पुअर हाउस होल्ड्स, गरीब परिवारों से, गेट उन्हें मिलता है इतना अ मंथ एट प्रेजेंट, अभी फिलहाल। तो ये सारे हाउस होल्ड तक सब्जेक्ट हो गया, गेट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो लगभग इतनी वुमेन को जो पुअर हाउस होल्ड हैं उनको बारह सौ पचास रुपये मिलते हैं हर महीने एट प्रेजेंट फिलहाल। एंड द बीजेपी, और जो बीजेपी है अंडर मिस्टर चौहान, मतलब पिछले वाले जो सरकार के जो सीएम थे, तो वो BJP under, under mister Chauhan, जो अंडर इनके थी चौहान के, हैड प्रोमिस्ड, इन्होंने प्रॉमिस किया था, यहाँ पे हैड के प्रॉमिस लगा है पास्ट परफेक्ट टेंस, तो इन्होंने प्रॉमिस किया था टू ग्रेजुअली, कि धीरे धीरे रेज, वो बढ़ाएंगे, इट इसे, मतलब इस, आ, ये जो भी स्कीम है इसमें जो रकम है इसको बढ़ाएंगे, रेज इट करेंगे टू थ्री थाउजेंड, तीन हज़ार तक। पूरा मतलब हुआ लगभग one point thirty one crore women जो पुअर हाउस होल्ड से हैं उनको बारह सौ पचास रुपये मिलते हैं अभी फिलहाल हर मंथ। और जो बीजेपी है जो मिस्टर चौहान के अंडर थी, तो इन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो ग्रेजुअली धीरे धीरे रेज करेंगे इस अमाउंट को तीन हज़ार तक। Next is mister Yadav has not yet indicated, mister Yadav जो नए सीएम है इन्होंने इंडिकेट नहीं किया है, इंडिकेट मतलब होता है संकेत करना, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट और येट का यूज हो रहा है, तो इन्होंने अभी तक, येट मतलब अभी तक, तो मिस्टर यादव ने हाउएवर फिर भी, आ, फिर भी या लेकिन, दो मतलब इसके हाउएवर के चार मतलब निकलते हैं, तो यहाँ पे फिर भी इसका मतलब है, फिर भी मिस्टर यादव जो है इन्होंने अभी तक इंडिकेट नहीं किया है हिज प्लान्स, अपनी योजनाओं को ऑन दिस, इस चीज को लेकर।
The BJP has also promised, BJP ने ये भी प्रॉमिस किया है टू हाइक, कि वो बढ़ाएंगे। हाइक मतलब होता है बढ़ाना, किसको? द सपोर्ट प्राइसेस को। सपोर्ट प्राइसेस मतलब समर्थन जो कीमतें हैं उनको बढ़ाएंगे। किसकी? Of wheat and paddy. Wheat is गेहूं और पैडी का मतलब हो जाता है जौ, तो धान बोलते हैं जिसको आप। वीट एंड पैडी, गेहूं और जो धान है, ये, ये जो फसलें हैं क्रॉप्स, तो इनका जो सपोर्ट प्राइस है वो उनको बढ़ाएंगे। तो ये बीजेपी ने हैज ऑल्सो प्रॉमिस्ड, ये भी प्रॉमिस किया है। कितना बढ़ाएंगे? टू सताईस सौ एंड इकतीस सौ रिस्पेक्टिवली। अब यहाँ रिस्पेक्टिवली का मतलब होता है क्रमशः, मतलब पहले आपने वीट की बात करी, पहले आपने संख्या लिखी सताईस सौ, तो वीट का प्राइस सताईस सौ, फिर आपने पैडी लिखा, पैडी का यहाँ पे संख्या लिखी इकतीस सौ, तो इसका मतलब पैडी का इतना प्राइस, रिस्पेक्टिवली मतलब इस क्रम में। तो ये बढ़ाएंगे, इन्होंने प्रॉमिस किया है। इट हैड ऑल्सो प्रॉमिस्ड, इन्होंने ये भी प्रॉमिस किया था, past perfect tense, to provide, किए प्रोवाइड करेंगे, उपलब्ध कराएंगे एलपीजी सिलेंडर एट चार सौ पचास रुपये में। टू किसको कराएंगे? टू द बेनिफिशरीज। बेनिफिशरी कौन होते हैं, ये वर्ड भी आपको आना चाहिए, ये तो वैसे बहुत कॉमन है, बैंक्स में आपको देखने को मिलेगा। इसका सीधा मतलब होता है लाभार्थी, जो भी लाभ उठाने वाले थे, जो जिनको बेनिफिट मिलता है उनको बेनिफिशरी बोलते हैं। तो जो बेनिफिट लेने वाले हैं कौन से? To the beneficiaries of the Ladli Behna scheme, जो लाडली बहना स्कीम है, and the centre's PM Ujjwala scheme, ये जो दोनों स्कीम है इनके जो बेनिफिशरीज है, जिनको बेनिफिट मिलता है इन योजनाओं का, तो इनको मिलेगा सिलेंडर 450, मतलब एलपीजी सिलेंडर मिलेगा, ये भी वादा किया गया था। और अगर आपको लग रहा है कि जैसे मैं पढ़ रहा हूँ वैसे आप पढ़ना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले काम करना पड़ता है इसके लिए grammar पर। जब तक आपकी grammar अच्छी नहीं होगी, grammar ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि नाउन कितने टाइप्स के हैं, एडजेक्टिव कितने टाइप के हैं, उसको मैं grammar मानता ही नहीं हूँ। मेन grammar होती है रूल्स, आपको रूल आने चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि आ, किस वर्ड का क्या मतलब है, उसको यूज़ कैसे किया जाता है, दैट्स ऑल। यही आपको सीखना है बस, इससे ज़्यादा आपको डीप grammar में नहीं जाना है। लोग सीखने लगते हैं कि वर्ब्स कितने टाइप की है, ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव, ये वो, स्टेटिव, पता नहीं कौन कौन सी वर्ब्स, आपको नहीं घुसना उसके अंदर। और बिलीव मी, मैंने ये सारी चीज़ें पढ़ी हैं, बाद में पढ़ी, लेकिन नहीं भी पढ़ता तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि मुझे पता है कहाँ पे किस चीज़ को कैसे पढ़ना है। तो आप भी सीख सकते हैं। तो आपको पहले रूल्स पे काम करना है। करना चाहते हो अपने रूल्स पे काम सीखना है तो आप मेरे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो after watching this video. App का नाम become English champion, तो कोर्स को ज्वाइन करके स्टेप बाय स्टेप सीखिएगा, तभी आपको मज़ा आएगा, नहीं तो जितनी मर्जी वीडियो देखते जाएं मज़ा नहीं आएगा। तो आगे देखते हैं।
आगे लिखा है फुलफिलिंग, मतलब आ, पूरा करते हुए। यहाँ पे फुलफिलिंग आईएनजी लगा है, पर अभी इसका मतलब नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि अगर ये आईएनजी लिखा होता है फिर कोमा लगा होता है तो होता है वो करते हुए, लेकिन यहाँ पे कोमा कहीं नहीं लगा हुआ है। फिर देखिए आर लगा हुआ है, एक्सपेक्टेड लगा हुआ है वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो फुलफिलिंग दीज प्रोमिसेस, तो इसका मतलब हो जाएगा यहाँ पे करना। एक है करते हुए, अगर कोमा लगाओ, ये लिख फुलफिलिंग कुछ लिख के अगर कोमा लगा होता तो हम इसका मतलब निकालते कि प्रोमिसेस, इन प्रोमिसेस को पूरा करते हुए, पर यहाँ पे कोमा नहीं लगा, इसका मतलब है करना। तो इन प्रोमिसेस को, इन वादों को पूरा करना एंड और कंटिन्यूइंग और जारी रखना वेलफेयर स्कीम्स को, कल्याण योजनाएं इनको जारी रखना आर एक्सपेक्टेड, मतलब उम्मीद है। ये हमारा एडवांस्ड रूल है जो मैंने आपको टेन एडवांस्ड रूल कराए थे, believed to, supposed to, claim to, seem to, वो बहुत सारे एडवांस थे, तो वही रूल यहाँ पे यूज हुआ है। तो ये जो दोनों है आर एक्सपेक्टेड, मतलब इन ऐसा उम्मीद की जाती है to pose an extra burden, कि ये एक्स्ट्रा बर्डन डालेंगे। Pose an extra burden is और ज़्यादा भार डालना किसी चीज़ पे। और यहाँ पे अगर मैं इसको शॉर्ट में सिंपल में बनाऊँ तो ऐसा बनता है, इट इज एक्सपेक्टेड दैट, तो इट इज एक्सपेक्टेड दैट, फिर उसके बाद हम लिखते हैं फुलफिलिंग दीज प्रोमिसेस और ये विल पोज, ठीक है, will pose an extra burden, इस तरह से होता है सिंपल में। बट ये एडवांस्ड रूल है, इसीलिए जो सब्जेक्ट होता है वो पहले आ जाता है, फिर हम इज एम आर लगाते हैं, फिर एक्सपेक्टेड, फिर जो विल प्रेजेंट इंडेफिनेट या फ्यूचर इंडेफिनेट या पास्ट इंडेफिनेट हो तो हम टू लगा के फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। तो पता नहीं किसको समझ में आ रहा होगा किसको नहीं, क्योंकि जिसने वो एडवांस रूल किए होंगे उनको समझ में आ रहा होगा, अदरवाइज समझना मुश्किल होगा आपके लिए। तो दोबारा बताता हूँ, फुलफिल करना इन प्रोमिसेस को और जारी रखना वेलफेयर स्कीम्स को। तो इस चीज़ से क्या उम्मीद है कि ये एक एक्स्ट्रा बर्डन डालेंगे टू द स्टेट्स एक्सचेकर पर, जो राज्य कोष है आ, सरकारी खजाना, उस पर एक बर्डन डलेगा एज, क्योंकि the government is already reeling under heavy debt, क्योंकि सरकार पहले ही रीलिंग, रीलिंग मतलब होता है जूझना किसी चीज से, मतलब उससे ग्रस्त होना। तो सरकार पहले ही जूझ रही है हैवी डेट से, मतलब एक बहुत ज्यादा कर्जे थे, कर, कर्जे से। एस्टिमेटेड जो अंदाजा लगाया जा रहा है टू बी क्लोज टू, जो कि लगभग पास है चार लाख करोड़ के। एक करोड़ कितना होता है, अब आप सोच लो चार लाख करोड़ इतना कर्जे से जूझ रही है, रीलिंग कर रही है। क्यों कर रही है? ड्यू टू के कारण। किसके कारण? वेरियस लोन्स, बहुत सारे लोन्स के कारण बाय द प्रीवियस गवर्नमेंट, जो पिछली सरकारें थी उन्होंने जो लोन्स लिए थे उसके कारण इतना कर्जा है, तो ऐसा एस्टिमेट किया जा रहा है।
The BJP's social engineering, BJP का जो ये सोशल इंजीनियरिंग है, इन्वॉल्व्स, इन्वॉल्व्स इसमें शामिल है present indefinite tense, wider representation मतलब एक व्यापक प्रतिनिधित्व, वाइडर इज जो काफी विशाल है, फैला हुआ, व्यापक, जिसको आपने अभी ऊपर पढ़ा था मैसिव, तो वाइडर रिप्रेजेंटेशन मतलब काफी व्यापक जो प्रतिनिधित्व है, and a widening hamper, hamper मतलब हो जाती है बाधा, एक वर्ड होता है पैम्पर, पैम्पर मतलब होता है लाड प्यार करना, और हैम्पर मतलब हो जाता है हर्डल, बाधा। तो जो व्यापक, व्यापक प्रतिनिधित्व है और व्यापक, वाइडनिंग का मतलब ही होता है मतलब फैलता हुआ, व्यापक हैम्पर जो बाधा है बहुत बड़ी, किस चीज की, ऑफ वेलफेयर स्कीम्स की। जैसे प्रतिनिधित्व एक तो बहुत ज़्यादा हो गया और जो ये जो बाधाएं हैं वो बढ़ती जा रही है वेलफेयर स्कीम्स की, तो इसमें ये सारी चीज़ें इंक्लूड हैं सोशल इंजीनियरिंग में। नीडलेस टू से, कहने की ज़रूरत नहीं है, इट हैज़ मतलब ये जो भी चीज़ें हैं, जो भी स्कीमें देंगे या कुछ भी, it has social and economic cost, तो इसमें सोशल यानी कि सामाजिक और इकोनॉमिक मतलब आर्थिक कीमत होती है। तो इसमें मतलब ऑब्वियसली अगर ये वादे करके इनको बेनिफिट तो देंगे, पर ये सारा का सारा किसके ऊपर लोड बनता है, समाज के ऊपर और अर्थव्यवस्था के ऊपर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो शेयर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं आपके लिए और वीडियोस लेकर आ सकूं। और अगर आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो अब आप ऐप को डाउनलोड करके कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर बुक्स बाय करनी है तो उनके लिंक्स भी नीचे आपको मिल जाएंगे। So thank you so much, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।